कैसे हो आप सब? आप सब अच्छे होंगे, मैं विश्वास करती हूँ आप सब कहानी सुनने के लिए तैयार है। तो चलिए आज हम एक मज़ेदार कहानी सुनेंगे। एक सुंदर सा प्यारा सा एक गांव था और उस गांव की सीमा में एक भाई रहता था, एक आदमी रहता था और वो अपने परिवार के साथ वहाँ पे एक बड़े से घर में वो रहता था। वो आदमी बहुत ही धनवान था, तो वो वहाँ पे खुशी खुशी उस घर में वो अपने परिवार के साथ वहाँ पे खुशी खुशी वो रहता था। तो उस घर के, उसके घर के पीछे एक बंजर ज़मीन पड़ा था, जहाँ पे कोई भी पेड़ पौधे उगते नहीं है, उग नहीं पाते, वैसा एक ज़मीन उसके घर के पीछे पड़ा था। तो वो आदमी सोचता है कि ठीक है, इस ज़मीन को मैं ख़रीद लेता हूँ, उसको मैं ठीक करके मरम्मत करके उसको जो भी खाद डालना है, जो जो डालना है, उसको कैसे ठीक करना है, उसको करके मैं वहाँ पे एक बगीचा, फलों का बगीचा बना दूँगा करके वो ऐसा सोचता है। उस जगह को मैं ऐसे कर सकता हूँ करके वो सोचकर उस ज़मीन को वो ख़रीद लेता है। और ख़रीद के वो वहाँ पे जो जो पत्थर को हटा के उसमें वो मेहनत करके उस ज़मीन पे, उस ज़मीन को ठीक करके मरम्मत करके उसमें वो एक सेब, मतलब वो उसमें वहाँ पे सेब का बीज बोता है, एप्पल्स का बीज बोता है। और कुछ सालों बाद क्या हुआ, वहाँ पे पेड़ उगे, एप्पल्स के पेड़ उगे और पेड़ में बहुत सारे ढेर सारे एप्पल्स थे, आए थे। तो वो इतने सारे एप्पल्स थे कि डाली भी पूरा ऐसे झुक गया था, उतने सारे भर भर के रेड कलर के लाल लाल मस्त एप्पल्स थे वहाँ पे। तो वो उस आदमी को बहुत ही खुश होता है, वो देख के बहुत ही खुश हो जाता है, चलो इसमें फल आ गया करके। तो आजू बाजू के पूरे गांव वाले लोग वहाँ पे उसको देखने आते थे। उस बगीचा बहुत ही उसने उसको सुंदर बना के रखा था, हर तरह तरह के बहुत सारे सेब के पेड़ थे और भी अलग अलग फलों के पेड़ थे। अच्छा से वो बहुत ही सुंदर उस बगीचा को वो बना के रखा था। तो वो सब उसके गांव वाले लोग सब आकर उस बगीचे को देखने आते थे, एप्पल उससे मांगने आते थे, लेने आते थे। ऐसे ही बहुत सारे लोग वहाँ पे आते थे, उस जगह को सुंदरता को निहारने के लिए बहुत सारे लोग आते थे। तो इस आदमी का पड़ोसी एक पड़ोसी होता है और पता है वो पड़ोसी उस आदमी से बहुत ही जलता है, उसे जलन होती है कि इसका घर ये इतना धनवान कैसा है, इसके पास इतने बड़ा घर कैसा है, इसके पास इतने सारे लोग इसको, इस बगीचे को, इसके बगीचे को क्यों देखने आते हैं करके उसे अंदर से जलन होने लगता है। तो वो क्या करता है, रात को सोचता है, ठीक है मैं ऐसा करूँगा करके वो प्लान बना के रात को क्या करता है, घर से बाहर छुप छुप के बाहर निकलता है, अपना घर से एक बाल्टी ले लेता है और पूरा आजू बाजू का जो भी कचरा इकट्ठा करके उस बाल्टी में भर कर वो उसके पड़ोसी उस आदमी के घर लेकर जाके क्या कर देता है, उसके बगीचे में वो पूरा कचरे को गिरा देता है। उसके घर पे, उसके घर के सामने और उसके बगीचे में पूरा उस कचरे को वो गिरा के रख देता है और सोचता है कल आएंगे ना लोग, देख के क्या बोलेंगे, देखता हूँ अब मैं करके ऐसे बोलकर वो चुपके से वहाँ से निकल कर अपने घर जाके वो सो गा, सो जाता है। तो ये आदमी जैसे ही सुबह, वो धनवान आदमी सुबह जैसे ही उठता है अपने घर से, जैसे ही वो बाहर आता है तो उसके बालकनी में वो बाहर क्या देखता है, बाहर उसके बगीचे में उसके घर के सामने पूरा क्या पड़ा हुआ है, कचरा। कितना गंदा लग रहा होगा है ना, सुबह सुबह पूरा उठ के दिख रहा है हर जगह कचरा फैला हुआ है। और वहाँ पे वो बाल्टी भी पड़ा हुआ था, तो उस बाल्टी को देख के ही वो पहचान लिया ये किसका बाल्टी करके, ये मेरे पड़ोसी का बाल्टी है, इसने ऐसा क्यों किया, ऐसा करके वो सोच के उस बाल्टी को वो उठाकर वो चला जाता है। तो उस बाल्टी को उठाकर वो निकल जाता है। तो ये उसके बाद उसका पड़ोसी क्या सोच के बैठा रहता है, सोच के बैठा रहता है आज आएगा ये मुझे बाल्टी लेके मेरे पास आएगा लड़ाई करने के लिए, मैं भी जंप कर लड़ूंगा करके वो ऐसे ही इंतज़ार करके उसका पड़ोसी बैठा होता है। और वो धनवान आदमी जैसे ही बाल्टी के साथ आता है और वो दरवाज़ा ऐसे ही गुस्से के साथ खोलता है, आज मैं कैसे भी लड़ूंगा ऐसे करके। जैसे ही दरवाज़ा खोलता है वो सामने क्या देखता है कि वो धनवान आदमी बाल्टी में क्या लाया था, भर भर के एप्पल्स, रेड कलर के, पूरा एप्पल भर भर के वो उसमें एप्पल्स लाया था। तब वो आदमी बोलता है, वो धनवान आदमी बोलता है, देखो भाई, जिसके पास जो, जो आदमी जिसमें धनी हो वो उसको बांटता है, मेरे पास ये चीज़ें ज़्यादा है इसके लिए मैं आपको ये बांटता हूँ, आपके पास ज़्यादा कचरा है इसके लिए आप कचरा बांट के गए, मुझे कल कचरा दे के गए, लेकिन मेरे पास यही सारी चीज़ें ज़्यादा है इसके लिए मैं आपको ये देता हूँ करके वो ऐसे ही प्रेम से उसको देख के वो चला जाता है। तो इस कहानी से हमें क्या सीखने मिला कि हम, हम जिस चीज़ में धनी होते हैं उसी को हम आपस में बांटते हैं, लोगों को हम बांटते हैं। तो हम किस में धनी हैं? हम यीशु मसीह के अंदर हम धनी हैं, यीशु मसीह से हम धनी हैं। उनकी यीशु मसीह का शांति, यीशु मसीह का प्रेम, उनका चंगा, ये सब हम में ज़्यादा भरपूर भरा हुआ है ना। तो हमें क्या करना है? इन सबको बांटना है, लोगों को, यीशु मसीह को बांटना है, उनके प्रेम को बांटना है, क्योंकि हम उसी से भरे हुए हैं, हम उसमें धनी हैं, है ना। क्योंकि जैसे शैतान झूठ से, अपने चोरी, वो क्या करता है नाश करने के लिए, उसी से वो भरा हुआ है, जलन से, ईर्ष्या से, इसी से वो भरा हुआ है और वही वो बांटता रहता है। हम किससे भरे हुए हैं? हम सब यीशु मसीह के बच्चे हैं, हम उनके प्रेम से, यीशु मसीह से हम सब भरे हुए हैं। तो हमें क्या करना है? यीशु मसीह को बांटना है, उनके प्रेम को बांटना है ना। जैसा वचन कहता है मत्ती ट्वेल्व थर्टी फाइव में, भला मनुष्य मन के भले भंडार से भली बातें भली बातें निकालता है और बुरा मनुष्य बुरे भंडार से बुरी बातें निकालता है। तो हमारे मन के अंदर जो भरा रहता है वही हमारे मुंह में, हम उसी को हम बांटते हैं, उसी को हम देते हैं। जैसे वो धनवान व्यक्ति के पास कितने सारे सेब थे, उसने उस सेब को दिया और इसके पास पूरा कचरा, उसके मन में वही भरा हुआ था, जलन, ईर्ष्या, ये सब भरा हुआ था, उसने कचरा दे के आया उसको। तो आज हम सब किससे भरे हुए हैं? हम सब यीशु मसीह के बच्चे हैं, उनके प्रेम से, उनके शांति से, उनके चंगाई से, यीशु मसीह से हम सब भरपूर है, है ना। तो आज हम किसको बांटेंगे? लोगों को यीशु मसीह को बांटेंगे, उनके प्रेम को बांटेंगे, उनकी शांति को बांटेंगे, है ना। तो मैं विश्वास करती हूँ कि आप सबको कहानी अच्छा लगा होगा। तो हम अगली बार मिलेंगे। बाय।